वीडियो में फोट अप्लोड किया है देखिए देखा राइस्तान फिर से एक बार शम्शार हुआ है एक हेड मास्टर ने एक दली च्छात ने उसके मटके से पानी क्या पिया उसको पीट-पीट के मार्दाला च्छुआ चूट ये वो बीमारी है जिसको मिटाने के लिए डक्टर भीमराव अमिट करने अपनी पूरी जिन्दकी लगा दे थी काफी परियास किया काफी जगे चीजों को कानून बनाए गए सक्ति की गई पर अभी राइस्तान में इस चीज को बहुत माने आ चाता है मैं पूस्ता हूँ जो उची जाती के लोग होतें क्या वह पानी नहीं पीतें क्या झाना के लिए कौके की खता है वही उंची चाती के लोग हैं वही इंसान हैं वही छोटी चाती के लोग हैं वही इंसान हैं वही खाना वही पीना वही रेंसेन वही बोल चाल फिर क्यों छुआच छूट का बेदवाब क्यों इसी छुआच छूट को लेकर काफी जो कपल होते हैं जो भी लड़के लड़के होते हैं वो शादी नहीं कर पाते उनके माबाप उनकी बिना माजी के शादी कहीं और कर देते हैं रीजन यही होता है कि लड़की को जब जो लड़का उसके माबाप शादी करते हैं वो लड़का मारता है तो माबाप खुश होता है चलो ठीक है लड़की पिट्री है अपने जातवाले से ही पिट्री है शरम करो चुआ चूटे कैसा अभी शाफ है जो तुमारे मेरे हमारे आने वाले कल के लिए अपने बच्चों के लिए बहुत बड़ा काल बनके सामने आए उस बच्चे की गलती सिफ यही थी कि उसने हैड मास्टर क्या उसमें ग्यान की कमी है क्या वो नहीं जानता एक बच्चे ने अगर पानी पिया तो उसको इतनी बड़ी सज़ा क्यों दी गई लोग वाग प्यास बुजाने के लिए बड़ी बड़ी प्याव लगा देते हैं पानी की टंक्या लगा देते हैं टैंकरों से पा कोई ग्यान की कमी नहीं वैस उसने चुआ छूट जैसे अभी शाप को मन में पाल रखाते हैं चुआ छूट क्या होता है कि किसी सदीय कोई नहीं मानता लड़के लड़कें घर से बाहर रहते हैं पढ़ते हैं जॉब करते हैं अपने से नीचे काश्ट में वह प्यार करते हैं ए्याव साथ में रहते हैं कर रखाण में रहते हैं पर शादी करना पाया बाप नहीं बानेंगे के बादो मुं मानना भी ए जो भी मैंने काया शायद कुछ लोगों को एतराज हो या कुछ लोग मेरी बात को समझें चैनल को सब्सक्राइब पर दें जिसको मेरे बातों से कमेंड में जरूर बताएं अगर कोई दिक्कत है कोई सुजाब देना चाहते हैं राइस्तान के जालो चिले की अगटना है जालो जापुसा आगई चूरू चाक्सू जालो बहुत शरम वाली बात है चोटी सी बात है और सोचने वाली बात है